दोस्तों ये है मेरे पास Samsung Galaxy S21 FE 5G। इस वाले फ़ोन को मैं काफ़ी दिनों से यूज़ कर रहा हूँ, लगभग मुझे यूज़ करते हुए इसको एक साल से ऊपर हो गया। इस वाले फ़ोन की जो परफॉर्मेंस है वो किसी भी फ्लैगशिप फ़ोन से कम नहीं है। इनफैक्ट जब मैंने इसको आईफोन 13 प्रो से जब मैंने कंपेयर किया, जहाँ दोस्तों मेरे पास वाला भी फ़ोन है, तो यहाँ पे ये आईफोन को बीट तो नहीं कर पाया, लेकिन यहाँ पे जो इसके कैमराज है वो काफ़ी ज़्यादा कमाल के हैं। लेकिन अगर यहाँ पे Samsung Galaxy A55 5G की बात करें तो ये फ़ोन यहाँ पे Samsung ने यहाँ पे रिसेंटली एक यहाँ पे नया फ़ोन लॉन्च किया है और ये फ़ोन आपको यहाँ पे S21 FE से महंगा देखने को मिलता है। तो हम लोग को देखना यह है कि आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कौन सा फोन आपके लिए सही रहने वाला है। तो हम लोग यहाँ पे वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं इसके कलर्स ऑप्शन से। तो फिर आपको यहाँ पे Samsung में ज्यादा कलर के ऑप्शन मिल जाएंगे। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए फिजिकल ओवरव्यू है, तो यहाँ पे जो बिल्ड क्वालिटी है वो Samsung Galaxy A55 की ही बेटर है, क्योंकि यहाँ पे देखिए आपको ग्लास बिल्ड क्वालिटी मिल जाती है। हालांकि इसके सभी कलर्स ऑप्शंस में आपको यहाँ पे ग्लॉसी फिनिश देखने को मिलेगी। Samsung में आपको यहाँ पे प्लास्टिक का ये जो S21 FE इसमें आपको प्लास्टिक की बिल्ड क्वालिटी मिलती है, तो यहाँ पे ये चीज़ आपको थोड़ी सी कम देखने को मिलेगी, लेकिन आपको इसमें सभी कलर्स में आपको मैट फिनिश देखने को मिल जाती है। बाकी यहाँ पे आपको दोनों ही फोन्स में ट्रिपल यानी कि तीन कैमरे का आपको सेटअप देखने को मिल जाएगा, जो कि बटन लेआउट डिजाइन में वर्टिकल ऑर्डर में है। बाकी यहाँ पे Samsung की छोटी सी ब्रांडिंग मिल जाती है। इसके बाद जो यहाँ पे फ्रेम्स हैं वो आपको दोनों ही फोन्स में यहाँ पे मेटल के देखने को मिल जाते हैं, लेकिन Samsung S21 FE जो कि मेरे पास है इसमें आपको यहाँ पे स्लाइटली कर्व मिल जाता है और ये जो A55 है इसमें आपको आईफोन की तरह एकदम फ्लैट आपको फ्रेम देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें फॉर्म फैक्टर की, तो यहाँ पे फॉर्म फैक्टर अगेन यहाँ पे S21 FE का काफी ज्यादा बेटर है। तो यहाँ पे जो इसका इन हैंड फील है वो काफी ज्यादा बढ़िया आता है, लेकिन यहाँ पे A55 आपको थोड़ा सा बल्कि फील हो सकता है, थोड़ा सा भारी फील हो सकता है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें इन the box content की, तो Samsung के फोन है आपको ज्यादा कुछ देखने को नहीं मिलेगा। बैक कवर चार्जर आपको इन the box में नहीं मिलता। हालांकि दोनों ही फोन सिर्फ पच्चीस वॉट की खाली फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करते हैं। ईयरफोन स्क्रीन गार्ड आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा, आपको अलग से सब कुछ बाय करना पड़ेगा। लेकिन आपको बॉक्स में क्या मिलता है, USB type C to type C charging cable और सिम ट्रे इजेक्टर पिन देखने को मिल जाता है। और ये जो याला चार्जर आप लोग दे पा रहे हैं पच्चीस वॉट का, Samsung का मैंने अलग से यहाँ पे बाय किया था, थोड़ा सा महंगा आता है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें बैटरी बैकअप चार्जिंग की, तो यहाँ पे Samsung A55 में आपको बैटरी बैकअप काफी ज्यादा बढ़िया देखने को मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे पांच हजार एमएच की बैटरी है। और यहाँ पे अगर S21 FE की बात की जाए तो यहाँ पे सिर्फ सिर्फ पैंतालीस सौ एमएच की खाली बैटरी है। और यहाँ पे लेकिन आपको कुछ वायरलेस चार्जिंग जैसे आपको यहाँ पे प्रीमियम फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पे जो रिवर्स वायरलेस चार्जिंग है वो भी आपको इसमें देखने को मिल जाएगी। ये प्रीमियम फीचर आपको यहाँ पे A55 में देखने को नहीं मिलते। लेकिन यहाँ पे अगर बैटरी बैकअप की बात की जाए तो यहाँ पे S जो 21 FE है इसका यहाँ पे कुछ ज्यादा खास नहीं है। ये फोन आपको दिन में दो बार चार्ज करना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पे A55 आपका यहाँ पे दिन भर यहाँ पे चल सकता है सिंगल चार्ज में। तो फिर बैटरी बैकअप के लिए आप लोग यहाँ पे A55 की तरफ जाइए। लेकिन अगर आपको कुछ जो प्रीमियम फीचर्स होते हैं अगर आपको यहाँ पे उसको अगर आपको एंजॉय करना हो तो फिर S21 FE आपके लिए काफी ज्यादा सही एक ऑप्शन रहने वाला है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें कैमरास की, तो यहाँ पे नो डाउट यहाँ पे S21 FE के जो कैमराज हैं वो बहुत ज्यादा किलर हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको 12 प्लस 12 मेगापिक्सल का मेन और अल्ट्रा वाइड कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें आपको मेन कैमरे में OIS का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। इसके बाद आपको इसमें आठ मेगापिक्सल का एक और यहाँ पे टेलीफोटो लेंस देखने को मिलता है, अगेन ये भी OIS के साथ में आता है, जिसमें आप लोग यहाँ पे थर्टी एस यहाँ पे जूमिंग कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे A55 की बात करें तो यहाँ पे इसका सेटअप काफी सही है, जहाँ पे आपको 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिलता है OIS के साथ में 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा भी है। लेकिन यहाँ पे 5 मेगापिक्सल का मैक्रो यहाँ पे क्या कर रहा है, यहाँ पे ये लोग का एटलीस्ट यहाँ पे टेलीफोटो लेंस यहाँ पे देना चाहिए था। और यहाँ पे वीडियो शूट आप, आप लोग यहाँ पे दोनों फोन से अच्छी बात यह है कि आप लोग 4K तक ही निकाल पाएंगे। सेल्फी की बात करें तो फिर आपको दोनों ही में यहाँ पे बत्तीस बत्तीस जो मेगापिक्सल की सेल्फी वो आपको देखने को मिल जाती है। और यहाँ से भी आप लोग यहाँ पे वीडियो शूट फोर के तक ही निकाल पाएंगे। तो फिर अब मैं फाइनली आपको Samsung S twenty one F E के आपको कुछ जो रिजल्ट है वो मैं आपको यहाँ शो मतलब कर देता हूँ। आप लोग इंडोर के देख लीजिए, आउटडोर के देख लीजिए, इसकी जो डायनेमिक रेंज है, एज डिटेक्शन, शार्पनेस, डिटेल्स आपको यहाँ पे सभी कुछ काफी ज्यादा बढ़िया देखने को मिल जाएगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे वीडियो के स्टार्टिंग में कहा था कि जब मैंने इसको यहाँ पे आईफोन थर्टीन प्रो से जब मैंने इसको कंपेयर किया तो हालांकि ये इसको बीट तो कर, मतलब नहीं कर पाया, लेकिन यहाँ पे इसके रिजल्ट काफी ज्यादा यहाँ पे कमाल के निकल के आते हैं। और यहाँ पे जो इसका अल्ट्रा वाइड कैमरा है और जो मेन कैमरा है उसमें यहाँ पे ज्यादा फर्क नहीं है, ज्यादा आपको यहाँ पे कलर शिफ्टिंग का इशू आपको देखने को नहीं मिलेगा। अल्ट्रा वाइड कैमरा भी इसका बहुत ज्यादा कमाल का है, वहाँ पे भी जो डायनेमिक रेंज है, एक्सपोजर बैलेंस आपको यहाँ पे काफी ज्यादा बढ़िया देखने को मिल जाएगा। और जो इसका यहाँ पे टेलीफोटो लेंस है, हालांकि सिर्फ सिर्फ आठ मेगापिक्सल का है, तो फिर आपको डिटेल्स उतनी ज्यादा बेटर देखने को नहीं मिल पाएगी, लेकिन फिर भी आपको यहाँ पे जो टेलीफोटो लेंस है जिसमें आप लोग यहाँ पे थर्टी एस की जूमिंग कर सकते हैं, ये आपको देखने को मिल जाता है। ये चीज आपको यहाँ पे ए फिफ्टी फाइव में देखने को नहीं मिलती है। और यहाँ पे अगर इसके सेल्फी की बात करें तो यहाँ पे सेल्फी इसकी अच्छी है। यहाँ पे भी जो पोर्ट्रेट शॉट है, यानी कि जिसमें जो बैकग्राउंड जो ब्लर होता है वो भी यहाँ पे काफी ज्यादा बढ़िया निकल के आते हैं। उसमें भी आपको यहाँ पे एज जो डिटेक्शन है वो काफी ज्यादा बढ़िया देखने को मिल जाता है। एक्सपोजर बैलेंस और डायनेमिक रेंज भी इसकी काफी ज्यादा बढ़िया सेल्फी कैमरे की। लेकिन यहाँ पे सेल्फी कैमरा बैक कैमरे की तरह आपको यहाँ पे फ्लैगशिप देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पे आप लोग काइंड ऑफ मिड रेंज यहाँ पे इसकी सेल्फी यहाँ पे मान सकते हैं। तो फिर अब फाइनली बात आती है कि यहाँ पे कैमरे के लिए कौन सा फोन लिया जाए। देखिए यहाँ पे जो सेल्फी है और जो यहाँ पे मेन जो कैमरा है वो दोनों ही फोन्स के आपको अच्छे देखने मिल जाएंगे। लेकिन यहाँ पे जो एस ट्वेंटी वन एफ ये एक यहाँ पे फ्लैगशिप कैटेगरी वाला फोन यहाँ पे चला जाता है और यहाँ पे ये एस सीरीज वाला फोन है। और यहाँ पे डेफिनेटली जो एस सीरीज के जो कैमराज होते हैं वो ए सीरीज से यहाँ पे बेटर होते हैं। और यहाँ पे आपको टेलीफोटो लेंस भी देखने को मिल जाता है। तो फिर डेफिनेटली आप लोग यहाँ पे Samsung S twenty one F E की ही तरफ जाइए कैमरे के लिए। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें डिस्प्ले की, तो फिर आपको यहाँ पे जो डिस्प्ले का साइज है ए फिफ्टी फाइव में थोड़ा सा ज्यादा बड़ा मिल जाएगा, सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस का मिल जाता है। लेकिन यहाँ पे एस ट्वेंटी वन एफ ई का जो इन हैंड फील है, क्योंकि यहाँ पे सिक्स पॉइंट फोर इंचेस का है, तो फिर यहाँ पे बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आती है जब आप लोग इसको हाथ में लेंगे। बाकी दोनों में जो आ, मतलब क्वालिटी वो आपको दोनों में काफी ज्यादा बढ़िया देखने को मिल जाएगी, क्योंकि यहाँ पे दोनों सैमसंग के डिस्प्ले है। आपको यहाँ पे फुल एच डी प्लस एक सुपर एमोलेड यहाँ पे आपको जो पैनल है वो आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी जो प्रोटेक्शन है वो भी काफी ज्यादा बेटर देखने को मिल जाती है, दोनों में आपको यहाँ पे विक्टस मिल जाएगी। हालांकि ए फिफ्टी फाइव में एक जो जनरेशन है वो अप है, क्योंकि यहाँ पे प्लस वाली आपको देखने को मिल जाती है। बाकी आपको दोनों ही फोन्स में हंड्रेड एंड ट्वेंटी हर्ट्ज का हायर स्क्रीन रिफ्रेश मिल जाता है, तो फिर आपको स्मूथनेस काफी ज्यादा बेटर देखने को मिल जाएगी। Samsung S twenty one F E में मैंने यहाँ पे गेम खेल के देखा, बाकी स्क्रॉलिंग करके देखी, तो यहाँ पे मुझे कोई भी दिक्कत नहीं आती है। बाकी जो ब्राइटनेस है वो एस ट्वेंटी वन एफ ई की थोड़ी सी बेटर है, क्योंकि यहाँ पे ट्वेल्व हंड्रेड निट्स की है, तो फिर यहाँ पे जो इसकी आउटडोर विजिबिलिटी है, मतलब धूप वाला जो एक्सपीरियंस है वो काफी ज्यादा सही रहता है। हालांकि ए फिफ्टी फाइव में भी आपको यहाँ पे थाउजेंड निट्स के आसपास मतलब देखने को मिल जाएगी, तो वहाँ पे भी आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। बाकी आपको दोनों ही फोन्स में एच डी आर टेन plus जैसे प्रीमियम फीचर भी मिल जाते हैं। तो फिर यहाँ पे जो डिस्प्ले की क्वालिटी दोनों ही फोन्स की अच्छी है, लेकिन वो आप लोग देख लीजिएगा कि आपको थोड़ा सा बड़ा साइज पसंद है। और यहाँ पे जो प्रोटेक्शन है वो भी ए फिफ्टी फाइव की थोड़ी सी मतलब ज्यादा बेटर है, लेकिन यहाँ पे Samsung S twenty one F E में आपको जो ब्राइटनेस है वो थोड़ी सी ज्यादा बेटर देखने को मिल जाती है। तो फिर मतलब इतना कुछ एज सच आपको ज्यादा डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी मैंने आपको यहाँ पे थोड़ा सा कंपेयर करके मतलब बता दिया है। इसके बाद अगर यहाँ पे मतलब बात की जाए इसमें परफॉर्मेंस की, तो फिर आपको यहाँ पे दोनों में यहाँ पे सैमसंग की एक्सिनॉस वाली जो चिपसेट होती है वो आपको देखने को मिल जाएंगी। ए फिफ्टी फाइव में आपको यहाँ पे फोर्टीन एटी मिल जाती है, फोर एन एम वाली काफी लेटेस्ट चिपसेट है, मतलब अभी यहाँ पे ये चिपसेट यहाँ पे जस्ट लॉन्च हुई है। और यहाँ पे इसके एंटुटू स्कोर आपको यहाँ पे सात लाख के ऊपर मिल जाएंगे। लेकिन यहाँ पे अगर एस ट्वेंटी वन एफ की बात की जाए, ये बेसिकली यहाँ पे दो वेरिएंट पे मतलब ये वाले फ़ोन यहाँ पे लॉन्च किए गए हैं। मतलब एक जो पहले जो यहाँ पे लॉन्च किया गया था एक्सिनॉस इक्कीस वाला, जो कि मेरे पास है फाइव एन एम वाली चिपसेट है, इसके अंततः उसको आपको यहाँ पे सात लाख के ऊपर आपको इसमें भी देखने को मिल जाएंगे। लेकिन इसका एक और वेरिएंट यहाँ पे अभी यहाँ पे लॉन्च किया गया था जो कि क्वालकॉम स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट के साथ में था, वो भी यहाँ पे फाइव एन एम वाली चिपसेट है, उसके भी अंततः उसको आपको यहाँ पे साढ़े सात लाख तक की आपको देखने को मिल जाते हैं। तो फिर यहाँ पे परफॉर्मेंस के लिए आप लोग यहाँ पे डेफिनेटली यहाँ पे ए फिफ्टी फाइव हो गया, या तो यहाँ पे Samsung S twenty one F Exynos वाला जो वेरिएंट है जो, जो मतलब मेरे पास है, इन दोनों को आप लोग यहाँ पे स्किप कर सकते हैं। लेकिन आप लोग यहाँ पे परफॉर्मेंस के लिए यहाँ पे क्वालकॉम स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट के साथ में ही जाइएगा। प्लस यहाँ पे वाली चिपसेट आपको यहाँ पे ज्यादा मतलब थोड़ी सी आपको एक कंसिस्टेंट आपको देखने को मिल जाएगी। लेकिन यहाँ पे एक्सिनॉस के सामने दिक्कत ये होती है कि यहाँ पे आपको हीटिंग इशू और यहाँ पे बैटरी ड्रेन इशू आपको काफी ज्यादा देखने को मिलेगा। मेरे वाले वेरिएंट में भी है और ये जो ए फिफ्टी फाइव है इसमें भी आपको देखने को मिलेगा कहीं ना कहीं। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें सॉफ्टवेयर की, तो फिर यहाँ पे दोनों सैमसंग के फोन है, तो फिर आपको वन you मिल जाता है, काफी लेटेस्ट सॉफ्टवेयर मिल जाएगा। हालांकि अगर यहाँ पे एस ट्वेंटी वन एफ की बात की जाए तो ये फोन को लॉन्च में काफी ज्यादा टाइम हो गया है। आ, ये फोन यहाँ पे आ, मतलब एंड्रॉइड ट्वेल्व पे लॉन्च हुआ था, यहाँ पे एंड्रॉइड सिक्सटीन तक की अपडेट्स आएंगे। लेकिन यहाँ पे ए फिफ्टी फाइव की बात करें तो यहाँ पे ये फोन एंड्रॉइड फोर्टीन पे लॉन्च हुआ है, इसमें आपको एंड्रॉइड एटीन तक की अपडेट्स मिलेंगे। तो अपडेट्स के मामले में ए फिफ्टी फाइव यहाँ पे आगे निकल जाता है। इसके बाद अगर यहाँ पे अगर सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस की बात की जाए तो फिर आपको सभी प्रीमियम फीचर्स आपको दोनों ही फोन्स में देखने मिल जाएंगे। जैसे कि आपको यहाँ पे नॉक सिक्योरिटी मिल जाती है, सिक्योर फोल्डर मिल जाता है, बाकी सैमसंग पे और जी यहाँ पे सभी प्रीमियम फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। लेकिन यहाँ पे ए फिफ्टी फाइव में आपको यहाँ पे सैमसंग डेक्स वाला प्रीमियम फीचर देखने को नहीं मिलेगा, वो आपको Samsung S twenty one F E में देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस कहीं ना कहीं यहाँ पे एस ट्वेंटी वन एफ ई का आपको थोड़ा सा बेटर देखने को मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे ये एस सीरीज है, ए सीरीज में सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस अच्छा होता है, लेकिन यहाँ पे एस सीरीज के मुकाबले उतना ज्यादा आपको बेटर देखने को नहीं मिल पाएगा। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें कुछ और इंपॉर्टेंट फीचर्स की, तो फिर आपको दोनों में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाते हैं। Samsung S twenty one F E का मैंने यहाँ पे टेस्ट किया है, काफी फास्ट काम करता है, एक बार में खुल जाता है, एक्यूरेट है। बाकी सिम ट्रे जो है ए फिफ्टी फाइव में अच्छी बात यह है कि यहाँ पे हाइब्रिड सिम ट्रे आपको देखने को मिलती है। बाकी यहाँ पे दो स्पीकर का सपोर्ट मिल जाता है। I P sixty eight की रेटिंग आपको एस ट्वेंटी वन एफ ई में मतलब देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पे I P sixty eight यहाँ पे ज्यादा यहाँ पे प्रीमियम होती है, ज्यादा यहाँ पे अच्छे से मतलब आपके फोन को यहाँ पे पानी से मतलब बचाएगी। लेकिन यहाँ पे जो I P sixty seven होती है वो एक तरह से यहाँ पे थोड़ी सी हल्की रेटिंग होती है। बाकी यहाँ पे एनएफसी का सपोर्ट आपको दोनों ही फोन में देखने को मिल जाता है, I R blaster का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा। इसके बाद अगर यहाँ पे वेरिएंट और रेट की बात की जाए तो फिर यहाँ पे दोनों ही फोन में आपको वेरिएंट काफी अच्छे मिल जाते हैं। लेकिन यहाँ पे ए फिफ्टी फाइव में आपको ट्वेल्व जीबी रैम वाला भी देखने को मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पे एस ट्वेंटी वन एफ की बात की जाए तो यहाँ पे जो इसका क्वालकॉम स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट वाला जो वेरिएंट है वो आपको इस समय आराम से मतलब अट्ठाईस हज़ार या तो तीस हज़ार के आसपास देखने को मिल जाएगा। तो फिर वो एक डील आपके लिए काफी ज़्यादा सही हो जाती है। बाकी ए फिफ्टी फाइव तो काफी ज़्यादा महंगा लॉन्च हुआ है, एक तरह से ओवर प्राइस है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए फाइनली मेरा पॉइंट ऑफ व्यू की कि आपको कौन सा फोन बाय करना चाहिए, तो यहाँ पे देखिए डेफिनेटली आप लोग यहाँ पे Samsung S twenty one F E की ही तरफ जाइए, जो कि यहाँ पे क्वालकॉम स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट वाला वेरिएंट है, क्योंकि वहाँ पे आपको परफॉर्मेंस भी अच्छी देखने को मिल जाएगी, बाकी उसकी डिस्प्ले की क्वालिटी भी अच्छी, कैमरा तो वही सेम टू सेम ही है, मतलब टेलीफोटो लेंस भी मिल जाता है आठ मेगापिक्सल का, तो यहाँ पे आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। बाकी यहाँ पे जो इसका बैक कैमरा है वो तो है ही एकदम मतलब आईफोन के लेवल का, सेल्फी आप लोग थोड़ी सी डाउन मान सकते हैं। बाकी यहाँ पे जो आपको सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस मिलता है एंड्रॉइड सिक्सटीन तक की अपडेट्स आपको उसमें भी देखने को मिल जाएंगे, क्वालकॉम स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट में भी। बाकी आईपी रेटिंग, वायरलेस चार्जिंग, ये सभी प्रीमियम फीचर आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पे अगर ए फिफ्टी फाइव की बात करें तो ये फोन इतना ज़्यादा अच्छा मुझे नहीं लगा, हालांकि इसमें सॉफ्टवेयर अपडेट्स काफी ज़्यादा लंबे समय तक आपको मिल जाएंगे, लेकिन इसके बाद मतलब इसकी जो बिल्ड क्वालिटी वो भी आपको ग्लास बिल्ड क्वालिटी मिल जाती है।
और यहाँ पे जो बैटरी बैकअप है वो भी, भी आपको यहाँ पे थोड़ा सा बेटर देखने को मिल जाएगा। लेकिन इसके अलावा मुझे कुछ ऐसा इसमें कुछ खास लगा नहीं। ये फ़ोन के जो प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा महंगे है। अगर ये फ़ोन आपको तीस हज़ार के आसपास मिल जाए तो डेफिनेटली ए फिफ्टी फाइव यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा एक सही डील लेकर के आता है। तो I hope कि आपको ये वाला वीडियो पसंद आएगा, तो वीडियो के लाइक जो कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जो कीजिए अगर आप लोग मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं।